हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे 21 फीट बाय 31 फीट के प्लॉट में ghar ka naksha kaise banaye। तो फिर बिना समय वेस्ट किए तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो में। हूँ आपका दोस्त अनिल। ये है प्लॉट की विड्थ 21 फीट और ये प्लॉट की लेंथ 32 फीट। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने मेन एंट्रेंस से। ये हमारी मेन एंट्रेंस है। हमने दो गेट रखे हैं। यदि आप ऊपर के फ्लोर को रेंट पे लगाना चाहो तो प्राइवेसी पर्पज़ से हमने एक यहाँ से एंट्री दे रखा है। यहाँ से एंटर करते हैं। अब ऊपर के फ्लोर पे जाने के लिए हमारा अप हो गया, ठीक है। तो ये ऊपर के फ्लोर पे आप यहाँ जा सकते हो। तो ये जिससे हमारा ये ग्राउंड का फ्लोर सेपरेट हो गया, जिससे हमारी प्राइवेसी बनी रहेगी। एंट्री करते हैं। सबसे पहले हमारा ये ड्राइंग रूम। ड्राइंग रूम का साइज है थर्टीन फीट नाइन इंच। ये है हमारी थर्टीन फीट नाइन इंच और ये है एट फीट नाइन इंच। और जब अंदर की ओर जाएंगे तो ये हमारे लेफ्ट साइड में किचन है। किचन का साइज है six feet eight inch by ten feet seven inch, जो काफ़ी अच्छा खासा स्पेसियस किचन है। ये हमने यहाँ पे रेफ्रिजरेटर वगैरह रखने के लिए हमने स्पेस छोड़ रखा है, जिसपे आप यहाँ रेफ्रिजरेटर वगैरह रख सकते हो। और ये हमारा किचन की स्लैब है। और ये हमारा राइट साइड में इसका ये हमारा टॉयलेट है। टॉयलेट का साइज है six feet four inch by seven feet four inch. ये है टॉयलेट की विड्थ सिक्स फीट फोर इंच और ये है सेवन फीट फोर इंच। और इधर से इस कॉरिडोर के ही ऊपर के फ्लोर पर जाने के लिए हमारा ये स्टेयरकेस है, जो आप घर के अंदर से भी आप चाहो तो ऊपर जा सकते हो, जिससे आपको बाहर निकल के आपको ऐसे नहीं जाना पड़ेगा। आप चलिए देखते हैं बेडरूम का। ये हमारा बेडरूम वन। बेडरूम वन का साइज है ten feet by eleven feet. ये हमारी टेन फीट ये है विड्थ और ये हमारी लेंथ इलेवन फीट। और ये है बेडरूम टू। बेडरूम टू का साइज ये नाइन फीट नाइन इंच और ये हमारा लेंथ इलेवन फीट। अब देखते हैं इसके वॉल थिकनेस। वॉल थिकनेस हमने सारे इसके आउटर वॉल हमने फाइव इंच थिक ले रखा है और इनर वॉल भी हमने फाइव इंच थिक ले रखा है। अब चलिए इसके देखते हैं विंडो वगैरह कहाँ कहाँ पे वेंटिलेशन के लिए यहाँ हमने विंडो दे रखा है फ्रंट में, ठीक है। और बैक साइड में हमने विंडो दे रखा है। ये बेडरूम वन का, ये बेडरूम टू का विंडो। यदि आपके पास स्पेस अवेलेबल है तो आप इधर किचन में यहाँ पर आप विंडो दे सकते हो। यदि स्पेस अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पे मॉडर्न किचन में यूज किए जाने वाले चिमनी यूज कर सकते हो यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए। और इधर भी आप विंडो दे सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं इसका कॉलम लोकेशन कहाँ कहाँ पे आएंगे। Column total number of column हो गए, नंबर ऑफ कॉलम ट्वेल्व नंबर्स। अब चलिए देखते हैं इसका construction का कॉस्ट क्या आएगा। इसका construction का कॉस्ट आएगा लगभग construction कॉस्ट आएगा लगभग 8.5 to 10 lakh, to 10 lakh. ये डिपेंड करता है कि आप इसमें कैसा मटेरियल यूज़ कर रहे हो। बाकी हमने ये बेसिक कॉस्ट इसमें ले रखा है, जिसमें हमारे कंक्रीट, स्लैब, वॉल और प्लास्टर ये सब इंक्लूड किया गया। इसमें टाइल्स वगैरह और फिनिशिंग आइटम इसमें इंक्लूड नहीं किया गया। यदि इसको आप ऐड करते हो तो उसके एक्स्ट्रा कॉस्ट बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों आपको मेरे वीडियो कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो कृपया से लाइक करें, Subscribe करें, Share करना ना भूलें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो Subscribe करने के बाद बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारा कोई भी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो फिर चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।